आज मैं आप लोगों को अध्याय तीन उष्मा विज्ञान का क्लास सेवन का प्रश्न उत्तर करवाने जा रही हूँ, ठीक है? तो देखिए बच्चों, इसका पहला प्रश्न है, उष्मा चालक, थोड़ा सा धुंधला है ये, उष्मा चालक और उष्मारोधी में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो हमें क्या प्रश्न है पहला, उष्मा चालक और उष्मारोधी में अंतर स्पष्ट कीजिए, ठीक है। यहाँ दूसरा प्रश्न है बच्चों, डॉक्टरी थर्मामीटर एवं प्रयोगशाला थर्मामीटर के कार्य बनावट को बताइए। दो प्रश्न ये है। तो चलिए इसका मैंने प्रश्न लिखा है, आप लोग इसको स्क्रीनशॉट लेकर वीडियो पॉज करके लिख सकते हैं। देखिए बच्चों, मैंने किस तरह से नोट्स बनाया है, क्वेश्चन को ब्लैक पेन से और आंसर को ब्लू पेन से। हमें इसी तरह से साफ सुथरे नोट्स बनाने चाहिए और मैंने ये नोट्स सिर्फ आपके लिए बनाया है। तो पहला प्रश्न है, उष्मा चालक और उष्मारोधी में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो इसका उत्तर है, जो पदार्थ अपने से होकर उष्मा को एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाने देते हैं उन्हें उष्मा का सुचालक कहते हैं। उदाहरण लोहा, तांबा आदि। उष्मा के सुचालक को उष्मा चालक कहते हैं, ठीक है। जो पदार्थ उष्मा को एक सिरे से दूसरे सिरे तक अपने से होकर आसानी से नहीं जाने देते उन्हें उष्मा का कुचालक कहते हैं, जैसे प्लास्टिक तथा लकड़ी। उष्मा के कुचालक को उष्मारोधी भी कहते हैं, ठीक है। तो उष्मा चालक और उष्मारोधी में यह अंतर है। क्या अंतर है? जैसे कोई भी मान लीजिए पानी में हम पानी गर्म करते हैं किसी बर्तन में और अगर उसमें हम लोहा का छड़ डाल दे या स्टील का चम्मच डाल दे और उससे फिर थोड़ी देर के बाद छुए तो पूरी तरह से गर्म हो जाएगा। यानी कि जब हमने लोहे का छड़ या कोई भी चीज उसमें डाली तो वह नीचे से गर्म हो के ऊपर तक गर्म हो जाएगा, तो उसे हम उष्मा का सुचालक कहते हैं, ठीक है। तो उसको उष्मा चालक कहते हैं। जैसे तांबा हो गया, लोहा हो गया, अगर हम उसे रखेंगे तो। और कुचालक क्या होता है, अगर हम लकड़ी डाल देते हैं तो शायद लकड़ी उतना गर्म नहीं होता है और वह हम उसको पकड़ सकते हैं। तो यह हो गया उष्मा का कुचालक, जिसे हम उष्मारोधी कहते हैं। दूसरा है बच्चों प्रश्न आपका, डॉक्टरी थर्मामीटर एवं प्रयोगशाला थर्मामीटर के कार्य एवं बनावट को बताइए। तो देखिए डॉक्टरी थर्मामीटर, मानव शरीर का तापमान डॉक्टरी थर्मामीटर से मापा जाता है, ठीक है। डॉक्टरी थर्मामीटर का परिसर जो होता है 35 डिग्री सेंटीग्रेड से 42 डिग्री सेंटीग्रेड तक होता है। इस थर्मामीटर पर ताप मापने का मापक्रम यानी स्केल होता है, ठीक है। क्या होता है? स्केल होता है। डॉक्टरी थर्मामीटर में एक लंबी बारीक तथा समान व्यास की कांच की नली होती है। इसके एक सिरे पर बल्ब होता है जिसमें पारा भरा होता है। ताप मापने पर गर्म होने पर बल्ब का पारा बारीक नली की ओर फैल जाता है। यह एक पतली चमकीली धारी के रूप में दिखाई देता है। ठीक है, तो यह डॉक्टरी थर्मामीटर जो हम घर में जिससे अपना बुखार मापते हैं उसका ये पूरा वर्णन दिया हुआ है। और यहाँ पर हम डॉक्टरी थर्मामीटर का चित्र बनाएंगे जो आपके पुस्तक में यहाँ पे देखिए दिया हुआ है। डॉक्टरी थर्मामीटर का चित्र बनाएंगे। इस प्रश्न में हम क्या करेंगे, यहाँ पे डॉक्टरी थर्मामीटर का हम चित्र बनाएंगे। उसके बाद यहाँ पे देखिए क्या लिखना है, प्रयोगशाला थर्मामीटर। प्रयोगशाला थर्मामीटर बड़े और चौड़े होते हैं। प्रयोगशाला में विभिन्न वस्तुओं का ताप मापने के लिए काम में लाए जाने वाले तापमापी को प्रयोगशाला थर्मामीटर कहते हैं। इसका परिसर 10 डिग्री सेंटीग्रेड से 110 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। कितना होता है बच्चों? 10 डिग्री से 110 डिग्री होता है। प्रयोगशाला थर्मामीटर में भी पारा का उपयोग होता है। इस थर्मामीटर पर भी सेल्सियस स्केल अंकित होता है। प्रयोगशाला तापमापी का पाठ्यांक तभी नोट किया जाता है जब वह वस्तु में रखा हो या वस्तु से स्पर्श आवश्यक हो। तो क्या हो गया बच्चों कि डॉक्टरी थर्मामीटर जब मुंह में हम थर्मामीटर को रखते हैं तो बाहर निकालने के बाद उससे हम देखते हैं कि कितना बुखार है या कितना ताप है। लेकिन प्रयोगशाला थर्मामीटर को क्या करते हैं, हम उसे बाहर निकालने के बाद उसे नहीं मापते। जब हम उसमें वो चीज डली हुई रहती है या पानी, जैसे गर्म पानी का ताप मापना है या किसी भी गर्म चीज का ताप मापना, तो उसके अंदर रखा रहता है तभी हम उसको मापते हैं। और यहाँ पर बच्चों आपको प्रयोगशाला थर्मामीटर का चित्र बनाना है जो पुस्तक में आपकी दी हुई है। देखिए बच्चों तीसरा प्रश्न इसका क्या है, चलिए तीसरा प्रश्न हम लोग देखते हैं। प्रश्न क्या है तीसरा प्रश्न, देखिए तीसरा प्रश्न, सर्दियों में एक मोटे कपड़े की अपेक्षा उसी मोटाई के कई परतों वाला वस्त्र अधिक गर्मी प्रदान करता है, क्यों? तो देखिए इसका उत्तर मैंने लिखा है यहाँ पे, यह प्रश्न है और यह उत्तर है। मोटे वस्त्र की तुलना में उसी मोटाई का कई परतों का बना वस्त्र अधिक गर्मी प्रदान करता है, क्योंकि कई परतों के बीच वायु भी विद्यमान होती है। मतलब कई परतों के बीच क्या रहता है बच्चों, हवा, हवा बना रहता है, हवा रह जाता है। और वायु उष्मा की कुचालक है। वायु क्या है, उष्मा की बच्चों कुचालक है। वायु शरीर की गर्मी को बाहर नहीं निकलने देती, जिसके कारण उष्णता बनी रहती और हमें गर्मी महसूस होता है। तो कई परत के बीच में क्या होता है बच्चों, वायु होती है और वायु जो है उष्मा की कुचालक है, जिससे वायु वो दूसरे जगह तक नहीं जा सकती। कुचालक का मतलब क्या होता है, एक जगह से दूसरे तरह जगह तक वह चीज नहीं जा सकती। तो हमारे शरीर में जो गर्मी होती है उस वो बाहर नहीं निकलती और वो बनी रहती है।
चौथा प्रश्न है बच्चों, गर्म जलवायु वाले जगह पर घरों को उजले रंग से रंगने की सलाह क्यों दी जाती है? तो इसका उत्तर है, दीवारों पर उजले रंग को रंगने से सफ़ेद दीवारें उष्मा का कम दर से अवशोषण करती हैं और यदि घरों की दीवारें उष्मा को कम अवशोषित करेंगी तो घर अधिक गर्म नहीं होगा। उजला या सफ़ेद रंग गहरे रंग की अपेक्षा कम उष्मा अवशोषित करते हैं। ठीक है बच्चों तो जो धूप होता है, जो धूप होता है सूर्य का, जो गर्मी होती है, वह जो रंग वाले चीज़ें होती हैं, जैसे दूसरे रंग जो होते हैं, जो गहरे रंग होते हैं, उसमें उष्मा ज़्यादा अवशोषण होता है। मतलब कह लीजिए आपके तो अवशोषण मतलब वो सोखते हैं, ठीक है, इससे गर्म लगता है। लेकिन सफ़ेद रंग जो है वह सबसे कम उष्मा को अवशोषित करते हैं, इसलिए वह गर्म नहीं होता है। ये हो गया आपका चौथा प्रश्न। अब है आपका देखिए बच्चों यहाँ पे पांचवा कॉलम है। कॉलम अ क से कॉलम ख के शब्दों को मिलान कीजिए। गहरे रंग के कपड़े पसंद करते हैं बच्चों, गहरे रंग के कपड़े हम सर्दी में पहनते हैं और हल्के रंग के कपड़े हम गर्मी में पहनते हैं, है ना। क्यों गर्मी में हल्के रंग के कपड़े पहनते हैं? क्योंकि जो गर्मी है, जो धूप की किरणें हैं और जो गर्मी है, वह उजले रंग के कपड़े या हल्के रंग के कपड़े उष्मा को कम अवशोषित करते हैं, ठीक है। तो गहरे रंग के कपड़े जो है वह सर्दी में पहनते हैं और हल्के रंग के कपड़े जो है वह गर्मियों में पहनते हैं, ठीक है। समुद्र समीर बहने का समय दिन में होता है और थल समीर बहने का समय क्या होता है बच्चों? रात में होता है, ठीक है। छठा प्रश्न है, सही उत्तर पर चिन्ह लगाएँ। एक लीटर जल जिसका तापमान जीरो डिग्री सेंटीग्रेड हो तथा एक लीटर जल जिसका तापमान 40 डिग्री सेंटीग्रेड हो को आपस में मिला दें तो पूरे जल का तापमान होगा 10 डिग्री सेंटीग्रेड से कम, 40 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक, 10 डिग्री सेंटीग्रेड से 40 डिग्री सेंटीग्रेड के बीच, इनमें से कोई नहीं। तो देखिए बच्चों, यहाँ पे मैं लिख रही हूँ, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड में एक लीटर जल को क्या किए, 40 डिग्री सेंटीग्रेड के जिसका तापमान 40 डिग्री हो उसमें 40 डिग्री उसमें मिला दिए, ठीक है। तो एक जल का तापमान जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है और दूसरे जल का तापमान 40 डिग्री सेंटीग्रेड है। तो पूछ रहा है मिला देंगे तो पूरे जल का तापमान क्या होगा? तो बच्चों पूरे जल का जो तापमान होगा इन दोनों के बीच होगा, जीरो डिग्री सेल्सियस और 40 डिग्री सेल्सियस के बीच होगा, ठीक है, इन दोनों डिग्री के बीच होगा। तो देखिए 10 डिग्री से कम होगा, ये हम नहीं बता सकते कि 10 डिग्री से कम होगा कि ज्यादा होगा। 10 डिग्री से कम होगा, 40 डिग्री से अधिक होगा, 40 से तो अधिक होगा ही नहीं, क्योंकि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड मतलब ये ठंडा होगा और यह 40 डिग्री गर्म है।
दस डिग्री सी से चालीस डिग्री के बीच, दस से चालीस नहीं, तो इनमें से कोई नहीं। यह उत्तर होगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि इसका जो ताप है वह जीरो से चालीस के बीच होगा और हमारा तीनों ऑप्शन नहीं है, तो इनमें से कोई नहीं। इसका क्या होगा, अगर उत्तर सही भी होना चाहिए तो क्या होगा बच्चों, जीरो और चालीस डिग्री के बीच होगा। दूसरा है, चलिए दूसरा, दूसरा है बर्फ में लकड़ी का चम्मच डाला जाए तो, अगर हम बर्फ में लकड़ी का चम्मच डालेंगे तो क्या होगा? देखिए लकड़ी जो है वह कुचालक है, ठीक है। लकड़ी क्या है बच्चों, कुचालक है, तो सुचालक तो नहीं होगा। सुचालक होने के कारण ठंडा हो जाएगा, ये नहीं होगा कि कोई सुचालक नहीं है। चालन के कारण गर्म हो जाएगा, जब बर्फ में डालेंगे तो गर्म नहीं होगा वो। चालन के कारण दूसरा ठंडा सिरा ठंडा हो जाएगा। कुचालन होने के कारण कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो बच्चों लकड़ी के लिए हम लोग ने पढ़ा ना, उष्मा का कुचालक है। अभी हमने किताब में एक प्रश्न में पढ़ा था, लकड़ी जो है उष्मा का कुचालक है, ठीक है। तो हम यहाँ लिखेंगे कुचालक होने के कारण कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब है ये 20 डिग्री ताप पर गर्म जल में 20 डिग्री सी ताप पर गर्म लोहे की छड़ को डालने से, तो देखिए 20 डिग्री सेल्सियस पे हम डाल रहे हैं 20 डिग्री ताप पर लोहे का, ठीक है, 20 डिग्री में 20 डिग्री डाल रहे हैं। तो देखिए बच्चों क्या होता है, उष्मा का स्थानांतरण होता है, कम से ज्यादा या ज्यादा से कम उष्मा का स्थानांतरण होता है एक जगह से दूसरे जगह। अगर मान लीजिए ये 10 डिग्री होता और यह 20 डिग्री होता तो हम कहते कि यह स्थानांतरण होगा, उष्मा का, उष्मा का स्थानांतरण होगा, ठीक है, बढ़ जाएगा या घट जाएगा। उष्मा का जब स्थानांतरण होता है या तो वो ताप बढ़ जाता है बच्चों या तो वह घट जाता है। लेकिन देखिए यहाँ 20 और 20 दिया हुआ है और जब हमारा ताप बराबर होता है तो वहां उष्मा का स्थानांतरण नहीं होता है, ठीक है। तो छड़ का तापमान बढ़ जाएगा नहीं, पानी का ताप बढ़ जाएगा नहीं, दोनों का ताप बढ़ जाएगा नहीं, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो इसका उत्तर होगा बच्चों कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो जब टेम्परेचर या ताप जो है अलग रहता है तभी उष्मा का स्थानांतरण होता है, वह बढ़ता है या घटता है। लेकिन जब ताप बराबर होता है तो वहां उष्मा का स्थानांतरण नहीं होता है, ठीक है।